जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, कृष्ण जन्माष्टमी भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि के साथ रोहिणी नक्षत्र में मनाई जाती है। इस दिन भगवान विष्णु ने धरती पर मौजूद लोगों को कंस के अत्याचारों से मुक्ति दिलाने के लिए कृष्ण के रूप में अपना आठवां अवतार लिया था। आपको बता दें कि हिंदू धर्म में कृष्ण जन्माष्टमी का विशेष महत्व है। भगवान श्री कृष्ण के भक्त इस पर्व को बहुत ही धूमधाम के साथ मनाते हैं। माना जाता है कि भगवान श्री कृष्ण का जन्म रात्रि में हुआ था, इसीलिए कृष्ण जन्माष्टमी की पूजा रात में की जाती है। इस दिन श्रृंगार, भोग के साथ साथ बहुत सी चीज़ें पूजा में इस्तेमाल की जाती हैं। इसके अलावा कृष्ण जन्माष्टमी की पूजा में खीरे का इस्तेमाल जरूर किया जाता है। कहा जाता है कि खीरे के बिना श्री कृष्ण का जन्मोत्सव अधूरा माना जाता है। तो आज हम आपको इस वीडियो में यही बताएंगे कि आखिर कृष्ण जन्माष्टमी की पूजा में खीरे का क्या महत्व है, खीरे के बिना पूजा क्यों अधूरी मानी जाती है। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, जन्माष्टमी पर लोग भगवान श्री कृष्ण को खीरा चढ़ाते हैं। मान्यता है कि खीरे से भगवान कृष्ण प्रसन्न होते हैं और भक्तों के सारे दुख दर्द दूर कर देते हैं। जन्माष्टमी के दिन ऐसा खीरा लाया जाता है जिसमें थोड़ा डंठल और पत्तियां लगी होती हैं। इस दिन खीरे की कीमत कई गुना ज़्यादा होती है। इसके साथ ही आपने देखा होगा कि खीरे के साथ थोड़ा सा डंठल होता है। मान्यताओं के अनुसार जन्मोत्सव के समय इसे काटना शुभ माना जाता है। आपको बता दें कि जन्माष्टमी की पूजा में खीरे के इस्तेमाल के पीछे ये मान्यता है कि जब बच्चा पैदा होता है तब उसको माँ से अलग करने के लिए गर्भनाल को काटा जाता है। ठीक उसी प्रकार से जन्माष्टमी के दिन खीरे को डंठल से काट कर अलग किया जाता है। ये भगवान श्री कृष्ण को माँ देवकी से अलग करने का प्रतीक माना जाता है। ऐसा करने के बाद ही कान्हा की विधि विधान से पूजा शुरू की जाती है। दोस्तों, जन्माष्टमी के दिन खीरे को काटने की प्रक्रिया को नाल छेदन कहा जाता है। इस दिन रात को 12 बजे से पहले ही खीरे को भगवान कृष्ण के पास रख दिया जाता है और रात में जैसे ही 12 बजे यानी भगवान कृष्ण का जन्म हो उसके तुरंत बाद एक सिक्के की मदद से खीरा और डंठल को बीच से काट दें। वहीं कान्हा के जन्म के बाद शंख जरूर बजाना चाहिए। दोस्तों, बहुत जगह पर भगवान श्री कृष्ण के जन्म में इस्तेमाल खीरे को प्रसाद के रूप में सभी लोगों को बांट दिया जाता है।
वहीं कुछ जगहों पर इसे नवविवाहित महिला या गर्भवती महिला को खिलाया जाता है। मान्यता है कि ऐसा करने से भगवान श्री कृष्ण की तरह पुत्र रत्न की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।